हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम स्त्री रोग का ही एक और टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं। हमारा टॉपिक है ऋतुकाल में वर्ज्य। ऋतुकाल ड्यूरिंग मेंसेस कौन सा कर्म नहीं करना चाहिए, अगर वो करते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है, पूछा गया क्वेश्चन है। हर बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला है दिवा स्वप्न। इसको हम कैसे याद करेंगे, थोड़ा सा टेक्निक समझें आप। हमारे पास दो हाफ हैं, तो पहले हाफ को हम दूसरे हाफ से कोरिलेट करके याद करने वाले हैं और लास्ट में आपको आंसर भी देना है। चार पांच क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी, सभी को कमेंट करके आंसर देना है, ठीक है। चलिए, तो दिवा स्वप्न से क्या होता है? स्वापशील या स्वप्नशील या निद्रालु। अगर स्त्री दिवा स्वप्न करेगी तो उसका जो आ, बच्चा होगा वो कैसा होगा? निद्रालु होगा। तो पढ़ के समझ में आएगा, अगर वो दिवा स्वप्न करेगी तो बच्चे पर भी वही असर होगा, ठीक है। अंजन लगाएगी, अंजन कहाँ लगाते हैं? अंजन आंखों में लगाते हैं। आंखों में लगाएंगे तो हो सकता भाई खराब अंजन हो, तो बच्चा कैसा हो जाएगा? अंधा हो जाएगा, तो अंधा दिया है। अति शब्द श्रवण, अगर बहुत ज्यादा शब्दों को सुनेगी, बहुत ज्यादा शब्दों को सुनेगी तो बच्चा कैसा हो जाएगा? बधिर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? देखो, कर्ण से हम सुन रहे हैं, अगर वो ज्यादा सुनेगी तो बच्चे पे क्या इफेक्ट होगा? वो ही बहरा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमको कोई ज्यादा ट्रिक बनाने की जरूरत नहीं है, हमको पढ़ के ही समझ में आ रहा है, ठीक है। अतिरोदन से क्या होगा? अगर ज्यादा रोएगी तो दृष्टि पर असर पड़ेगा, तो बच्चा कैसा होगा? विकृत दृष्टि वाला हो जाएगा, ठीक है। केश अवलेखन, अगर केश अवलेखन करेगी तो बच्चे के बाल नहीं बचेंगे, है ना, बच्चा कैसा हो जाएगा? गंजा हो जाएगा। स्नान या अनुलेपन, तो देखिए कभी कभी क्या कभी कभी क्या ठंडी के दिनों में अक्सर ऐसे ही होता है ना कि नहाने में बहुत दुख होता है, है ना, स्पंजिंग करना अच्छा लगता है, ऐसे ही होता है ना। तो स्नान या अनुलेपन करेगी तो बच्चे को दुख होगा, ठीक है। तो अनुलेप भी नहीं लगना, क्रीम वगैरह भी नहीं लगाना। प्रधावन, ज्यादा चलेगी, है ना, धवन मतलब बहुत ज्यादा दौड़ेगी भागेगी तो बच्चा भी अच्छा एक्टिव होगा, मतलब कैसा होगा? चंचल होगा। देखिए हमेशा जरूरी नहीं होता कि हर एक चीज को हम कोड बनाकर पढ़ें, लेकिन अगर हम उसको समझकर भी पढ़ेंगे ना तो वो भी चीजें हमको याद हो जाएंगी। पर्टिकुलर कौन से टॉपिक में जहां पर ऐसा कुछ जरूरी नहीं है बनाने का, बस समझना है, बस एक बार पढ़ना पड़ता है, है ना। अगर इसको हमने नहीं पढ़ा और हमसे क्वेश्चन पूछ लिया एग्जाम में तो नहीं बनेगा, कम से कम एक बार हम रीड अकेला कर लेंगे तो जरूर बन जाएगा, ठीक है। हंसने पर, हंसने पे क्या होता है? दांत दिखाई देते हैं ना, क्या दिखाई देता है हंसने पर? दंत, ओष्ठ, तालु, जिह्वा, है ना, ये श्याम कलर की दिखाई देती है, तो कोट बन गया। अगर वो हंसेगी तो बच्चे के ये सारे जो पार्ट है श्याम कलर के हो जाएंगे। तेल का अभ्यंग करने से कुष्ठ होगा, ठीक है।
तो देखिए हमने कुष्ठ की उत्पत्ति पढ़ी थी चरक निदान स्थान के आठवें चैप्टर में, रोगों की उत्पत्ति। वहां पर कुष्ठ और प्रमेह कैसे हुआ था? हवि प्रसाद, मतलब जो हवन सामग्री थी उसका सेवन करने से कुष्ठ और प्रमेह की उत्पत्ति हुई थी, है ना। तो हवि मतलब क्या है? हवन सामग्री में क्या आता है? तेल आता है। या फिर कुष्ठ के रोगी को हम स्नेहन कराने के बाद शोधन कराते हैं, पंद्रह पंद्रह दिन में वमन कराते हैं, एक एक महीने में विरेचन कराते हैं। तो वैसे भी याद कर सकते हो, तेल अभ्यंग करेगी तो स्किन में प्रॉब्लम हो जाएगी, कुष्ठ हो जाएगा। मारुत आयास सेवन मतलब बहुत ज्यादा परिश्रम करेगी तो कैसा होगा? उन्मत्त, पागल हो जाएगा। कितना ज्यादा मेहनत तो मैं नहीं कर सकता जितनी मेरी माँ कर रही है, है ना। ऐसे करके कुछ याद कर सकते हैं कि मारुत या बहुत ज्यादा आयास कर रहा है, या फिर आप ऐसे याद कर सकते हो मारुति नंदन, है ना। ये हवा याद कर सकते हो, या बहुत ज्यादा हवा का सेवन करना, है ना, उन्मत्त हो जाएगा। नखाप कर्तन, नख से कुनखी याद रख सकते हैं। अति कथन, प्रलापी, बहुत ज्यादा बोलेगी तो बच्चा कैसा होगा? प्रलापी होगा। कैसे हम याद रख सकते हैं? प्रलाप करने वाले बहुत ज्यादा बोलते हैं, ऐसा क्यों हो गया, मैंने तो ऐसा कभी सोचा ही नहीं था, ऐसा क्यों हो गया, मतलब वो कुछ तो भी बोलते रहेंगे, प्रलाप करते रहेंगे। तो ज्यादा बोलने का अगर वो अभ्यास करती है तो उसका बच्चा कैसा होगा? प्रलापी होगा। तो मुझे नहीं लगता कहीं पर भी कोड बनाने की जरूरत है, बस थोड़ा सा इसको याद रखेंगे, मारुत का उन्मत्त याद रखना है, ठीक है। चलिए चार पांच क्वेश्चन आपसे पूछने वाली हूँ, आपको आंसर देना है कमेंट करके बताइए। नखाप कर्तन, नखाप कर्तन से क्या होता है, बच्चे में क्या प्रॉब्लम होगी? दूसरा, अंजन लगाने से क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तीसरा, चंचल होना किस कारण हो सकता है? बच्चा बहुत चंचल हो, कैसे चंचल होगा, वो क्या करती होगी तो बच्चा चंचल होगा, एक्टिव रहेगी ना। भले ही वन लाइन में आपसे नहीं बना, लेकिन आप चार ऑप्शन देखेंगे तो जरूर बनेगा, ठीक है। केश लेखन करने से क्या होगा? और लास्ट क्वेश्चन है आपका, अनुलेपन, स्नान या अनुलेपन करने से क्या होगा? ठीक है, आंसर जरूर बताना है। मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में, स्त्री एंड प्रसूति का ही एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप PG Ayurveda Prayojanam app को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर, वहाँ पे आप डेमो भी ले सकते हैं। Thank you so much.